आज मैं आप लोगों को रॉलेट एक्ट के विषय में बताने जा रहा हूं, जो कि class 10th, class 12th साथ ही कंपटीशन के छात्रों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है। आप लोग शुरू से अंत तक देखेंगे किस प्रकार से भारतीयों को दबाने का प्रयास अंग्रेजों ने किया है रॉलेट एक्ट के माध्यम से। आप लोग देखें, सर्वप्रथम भारत में क्रांतिकारियों के प्रभावों को समाप्त करने के लिए ब्रिटिश सरकार ने 1917 ईस्वी में सर सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में एक समिति बनाई। याद रखिएगा, किसकी अध्यक्षता में? सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता में 1917 ईस्वी में क्या बनाई? एक समिति बनाई, याद रखिएगा। और यह समिति बाद में जो है, याद रखिएगा, सेडिशन कमीशन कमेटी के आधार पर यह बनाई गई थी। यानी याद रखिएगा, रॉलेट एक्ट सेडिशन कमेटी की सिफारिश पर आधारित थी, यानी सेडिशन कमेटी पर आधारित थी। और इसका मूल उद्देश्य तो था, ध्यान दीजिएगा, क्या मूल उद्देश्य था? इस समिति के गठन का उद्देश्य था कि भारत में क्रांतिकारी आंदोलन संबंधी षड्यंत्र किस स्तर तक फैले हुए हैं तथा इन पर प्रतिबंध लगाने के लिए किस प्रकार के कानून की आवश्यकता है। यह जो है अंग्रेज लोग इस समिति के आधार पर बातें कही। अर्थात क्या कहा बाबू, यानी सेडिशन यानी रॉलेट एक्ट की अध्यक्षता में 1917 ईस्वी में जो समिति बनी, याद रखिएगा, जो समिति बनी ना, समिति बनी, उसमें यह बोला गया कि भारत के लोग क्रांतिकारी रवैया अपना रहे ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध, इसीलिए इसके लिए कठोर से कठोर कानून लागू करना चाहिए। और इसी के लिए यानी ये जो है रॉलेट एक्ट के विषय में यह चर्चा चली कि यह कानून ऐसा कठोर कानून लगा देंगे चूंकि भारतीय लोग टक से मस नहीं कर सकते हैं। और रॉलेट एक्ट का जो मूल उद्देश्य था, भारत में क्रांतिकारी आंदोलन संबंधी षड्यंत्र किस स्तर तक फैले हुए हैं तथा इन पर प्रतिबंध लगाने के लिए किस प्रकार के कानून की आवश्यकता हो वह लगाया जाए। तो याद रखिएगा, इसी कारण रॉलेट एक्ट लागू करने का मुख्य कारण रहा था, समझे कि नहीं। भारत की रक्षा कानून अब की अवधि समाप्त होने वाली थी, यानी भारत की एक रक्षा कानून अवधि थी वो समाप्त होने वाली थी। तो अंग्रेज लोग सोचा कि अभी ही मौका है मुझे, यानी भारतीयों से क्या कहते हैं, कठोर कानून लागू करने का, मैं बाद में नहीं कानून लागू कर पाऊंगा अच्छी तरीके से। इसीलिए रॉलेट एक्ट जो है भारत में पारित कर दी गई। और समिति ने 1918 ईस्वी में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। समिति द्वारा दिए गए सुझावों के आधार पर केंद्रीय विधानमंडल में फरवरी 1919 ईस्वी में दो विधेयक लाए, जिनमें एक विधेयक को तो वो वापस ले लिए, लेकिन परंतु दूसरे जो विधेयक हुए क्रांतिकारी एवं अराजकता अपराध अधिनियम, जिसे कि रॉलेट एक्ट कहा जाता है। याद रखिएगा, रॉलेट एक्ट का दूसरा जो नाम है, याद रखिएगा सभी छात्र, रॉलेट एक्ट का जो दूसरा नाम है क्या है बाबू? क्रांतिकारी एवं अराजकता अपराध अधिनियम, रॉलेट एक्ट का दूसरा नाम है, जिसे कि रॉलेट एक्ट भी कहा जाता है। 18 मार्च 1919 ईस्वी को पूरे भारत में पारित कर दिया अंग्रेजों ने, समझे कि नहीं, पूरे भारत में पारित कर दिया। और यह जो नियम हुआ, रॉलेट एक्ट जो नियम हुआ, भारतीयों के लिए कठोर एवं दमनात्मक नियम हुआ, भारतीयों के लिए बहुत ही खराब नियम जो है अंग्रेजों ने लाद दिया था। इसीलिए रॉलेट एक्ट को देखिए क्या कहा जाता है, रॉलेट एक्ट को कहा जाता है बिना वकील, बिना अपील, बिना दलील का कानून कहा गया है। इसे काला अधिनियम भी कहा जाता है एवं आतंकवादी अपराध अधिनियम भी कहा जाता है। यानी अंग्रेज बताइए कितना खराब नियम भारतीयों पर सौंप दिया था। रॉलेट एक्ट को क्या कहा जाता है? बिना वकील, बिना अपील तथा बिना दलील का काला कानून भी कहा गया, समझे कि नहीं, और काला अधिनियम भी कहा गया एवं आतंकवादियों अपराध अधिनियम के नाम से भी जाना जाता था। उसके बाद ध्यान दीजिएगा, मोहम्मद अली जिन्ना ने इस नियम को नियम को देख करके अपने इस्तीफा दे दिया। जिला मोहम्मद अली जिन्ना ने इस्तीफा दे दिया और कहा जो सरकार के शांति काल में ऐसे कानून को स्वीकार करते, करती है वह अपने को एक सभ्य सरकार कहलाने का अधिकारी खो बैठता है। मोहम्मद अली जिन्ना जो थे वह कुशल भारतीय भी उस समय थे, यानी भारत के लिए वह लड़ते थे, राष्ट्रवादी भावना वाले थे और अंग्रेज के अंग्रेजों के सरकार में वह काम किया करते थे। जैसे ही रॉलेट एक्ट पारित किया कि मोहम्मद अली जिन्ना ने अपना इस्तीफा दे दिया और उन्होंने साफ बोला जो सरकार शांति काल में ऐसे कानून व्यवस्था को स्वीकार करती है वह अपने को एक सभ्य सरकार कहलाने का अधिकारी खो बैठती है, इसलिए मैं इस्तीफा देता हूँ। और मोहम्मद अली जिन्ना ने इस्तीफा दे दिया। उसके बाद इस कानून के द्वारा सरकार को किसी भी व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए जेल में डाल देने का अधिकार हो गया। मतलब समझे, रॉलेट एक्ट क्या हुआ कि अंग्रेजों के विरुद्ध जरा सा भी कोई कुछ बोलेगा, कुछ भी सुनेगा तो बिना मुकदमा चलाए उस व्यक्ति को जेल में डाल दिया जाएगा और उसे काला पानी की सजा दिया जाएगा। बताइए कितना गलत बात हुआ। तो गांधी जी पहले ही सत्याग्रह सभा की स्थापना कर चुके थे। अब उन्होंने देशव्यापी विरोध करना कहा कि गांधी जी ने भी बोला कि रॉलेट एक्ट जो है बहुत ही गलत नियम भारतीयों के लिए है और उन्होंने सत्याग्रह सभा की स्थापना भी कर चुके थे और उन्होंने रॉलेट एक्ट का देशव्यापी विरोध किया, समझे कि नहीं। उसके बाद ध्यान दीजिएगा, संपूर्ण देश में 6 अप्रैल 1919 को, याद रखिएगा आप लोग सभी छात्र, बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है कंपटीशन के छात्रों के लिए भी, संपूर्ण देश में 6 अप्रैल 1919 ईस्वी को राष्ट्रीय अपमान दिवस मनाया गया। आपसे पूछा जाएगा राष्ट्रीय अपमान दिवस कब मनाया गया, तो 6 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को राष्ट्रीय अपमान दिवस मनाया गया, समझे कि नहीं, रॉलेट एक्ट के विरुद्ध में, समझे कि नहीं। देश भर में प्रदर्शन और हड़तालें हुई, सारे देश में व्यापार नीति गति धीमी पड़ गई, नहीं सभी जगह भारतीय लोग रॉलेट एक्ट के विरुद्ध में क्या करने लगे, हड़ताल करने लगे, विरोध करने लगे। सरकारी संस्थान पर भारतीय काम करने नहीं जाने लगे, छोड़ देने लगे। और भारत की जनता ने एकजुट होकर ऐसा व्यापक विरोध कभी भी पहले नहीं किया था, ऐसा कभी भी पहले विरोध नहीं किया था। सरकार ने बर्बरतापूर्वक दमन दमन शुरू किया और कई जगहों पर लाठी एवं गोली का भी सहारा लिया। यानी रॉलेट एक्ट का जो विरोध कर रहे थे, सरकार ने उस पर बर्बरतापूर्वक बर्बरतापूर्वक दमन शुरू किया, उसको मारा, लाठीचार्ज किया, जेल में बंद किया, उसे काला पानी का सजा दिया गया। यही रॉलेट एक्ट भारत का जो था, अंग्रेजों पर, अंग्रेज अंग्रेजों के द्वारा दिया गया भारतीयों पर एक काला अधिनियम या काला कानून, या कह सकते हैं बिना वकील, बिना बिना अपील, बिना दलील का कानून था। चलिए आज की क्लास में यहीं तक बताएंगे आप लोग, कैसा लगा आप लोग। चलिए ये vvi question है आप लोगों के लिए।